सो वैल एडवांच टेक्नलोजी ने यार जो पीपल का जो माइंड सेट है वो काफी जादा चेंज कर दिया है जो पहले की लोग यार एनलॉग वाचेस का यूज करते थे वो अभी यार स्मार्ट वाचेस पर सिफ्ट होना चाहते हैं यहां पर जितने भी नॉटिफिकेशन है फोन के कॉल्स के विडाउट चेकिंग यूर फोन यार और सिर्फ इतना ही नहीं इसमें आपको बहुत सारे फीचर देखने मिल जाते हैं जैसे कि हटेट मॉनिटर वैदर प्रेडिक्टर रैप कैलरी काउंटर स्टैप काउंटर जो की काफी जादा वर्सटाइल एंड यू इसी प्राब्लम को सॉल्फ करने के लिए मैप के लिए लेके आगया हूं बेश्ट स्मार्ट वॉच अंडर 3000 रुपेज वैल मैंने हर एक स्मार्ट वॉच के लिए क्राइटेरिया रखा है जहां पर कि आपको जो फीचर्स मिलते हैं कनेक्टिविटी की बात की जाएं स्वा स्मार्ट वॉच की जहां पर कि आपको अच्छा टॉच्स्क्रीन डिस्प्ले या फिर कंवर्टेबल स्ट्रैप्ट वॉटर एश्टेंस बॉटे स्लिप ट्रैकर जैसे आपको देखने मिलें जो एक्स्पीरियंस है वह काफी अच्छा होना चाहिए यार विकॉज आप अप आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करो यार चैनल को सब्सक्राइब करके अपना सपोर्ट दिखाओ तो शुरू करते हैं इसी वीडियो को विदाउट एनी फदर देले ले लेट स्टार्ट सो दोस्तों सबसे पहले मैं यहां पर बात करता हूँ नॉइस की यहां पर आपको एक स्ट्रॉंग पॉलिकार्वनिट केस मिलता है जो कि कलर फ्यूट प्रूट को काफी ज्यादा हलका बना देता है इस वाली वाच में यूनो हेल्थ के परस्पेक्टिब से अगर बात की जाए तो ट्वेंटी फोर सैवन हर्टेट मॉनिटरिंग मिलती है जहां पर कि आपको बिल्ट इन ऑप्टिकल हर्टेट मॉनिटर है जो कि हर्टेट मॉनिटर को हर पांच मिनट में यह चेक करता रहेगा यहां पर आपको विद टैन डेस की बैटरी लाइप मिलती है जो की एक मैगनेटिक चार्जर के साथ में आता है तो यह बहुत ही सई च 68 की waterproof rating मिल जाती है तो यहां पर यह उनों water के splashes से कोई tension वाली बात नहीं है आप वो सारे काम कर सकते हैं health के perspective से देखा जाए तो definitely one of the best smart watch यह रह सकता है आपके लिए look wise भी यार मैं कहूंगा बहुत ही decent smart watch है यह वैल अगर मैं बात करूँ इसके pros and cones के बारे में तो देखो यहां पर आपको stylish design आपको मिलता है बहुत सारी features के साथ में आता है जहां पर कि आपको एक bright display मिलता है lightweight design है इसका वहीं दूसरी तरफ cone की वैसे बात करूँ तो ऐसा को मुझे को लगा नहीं बट यहां पर यहां पर इसका जो रिस्पॉंज टाइम है वह काफी जादा यह लैगी देखने में मिला यार कई बार यह यह रिस्पॉंड नहीं करता है तो definitely यह को रह सकता है बट यहां पर जो features आपको मिलते हैं जो यहां पर design आपको दिया गया वह definitely next level पर है well अगर आपको इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है इसके कौन से तो definitely आप इसकी तरफ चेक आउट कर सकते हो well Amazon के उपर में इसकी pricing भी 3000 के आराउंड में है मैं आपको best filing description box में provide कल दूँँगा so make sure कि आप इसको वहां से जाके चेक आउट करें well बढ़ता हूं अप full touch smart fitness watch मिलता है जो कि rounded display के साथ में आता है जी हां यहां पर आपको eight different multiple sports मिल जाते हैं देखने को यहां पर आप अपनी blood pressure heart rate SPO2 oxygen saturation level को you know monitor कर सकते हैं यहां पर आप आप you know sleep coach track calorie burn distance को track करना हो तो definitely यह सारी चेज़ा आप कर सकते हैं plus में इसके साथ साथ आपको 100 plus customizable watch faces मिलते हैं IP68 की water resistance के साथ में वैल यह तो हो गई इसकी specification अभी अगर हम इसके बात करें यार pros and cons के बारे में तो देखो यहां पर आपको एक IP68 water resistance rating मिलती है एक you know long lasting battery life है यहां पर और इसकी जो build quality है या फिर मैं कहूं looks wise है तो काफी premium दिखता है अगर आप इस watch को अगर आप पहन के कही यहां पर कोई ऐसा option नहीं है कि आप messages को reply कर पाओ या फिर यहां पर call को भी answer करने का कोई यहां पर you know option मिलता नहीं है तो definitely यह कौन है वैल अगर आपको इससे कोई फरक नहीं पड़ता है तो definitely आप इस वाली smart watch की तरफ you know जा सकते हो well Amazon के उपर में इसकी pricing अभी 3000 के around में है म मैं आपको best by link description box so provide कर दूँगां so make sure कि आप उसको वहां से जाकर एक बार चेक आउट करें well बढ़ता हूँ अपने अगले smart watch की तरफ which is bot की तरफ से आने वाला extend smart watch यह जो smart watch था और इसकी pricing अभी you know 3,000 सभी उपर थी बट अभी कुछ time के लिए इसकी pricing 3000 के भी नीचे आ display मिलता है जो की LCD display है और round dial feature के साथ में आता है जो कि आपको provide करता है complete capacitive touch experience को जहां पर की जो controls है वो definitely effortlessly you know काम करने वाले है यहां पर आपको multiple watch faces मिल जाते हैं जो की customizable watch options के साथ में आते हैं यहां पर और तो और इस वाली watch में आपको ambient light display मिलता है जो की you know automatic adjustment of brightness you know आपको provide करत यह वाला जो watch आता है stress monitor के साथ में जो की you know heart rate variability के साथ में आता है जो की you know stress level को यह indicate करता है और यह वाला जो watch है दोस्तों यह heart rate और SPO2 यानि की blood oxygen level को monitor करता है जो की you know overall आपकी जो health है उसको काफी अच्छे से maintain करके रखने वाला है यहां पर you know आप अपनी sleep को you know track कर सकते ह अपनी sleep health को देख सकते है तो definitely इस वाली watch में यह feature दिया गया है तो काफी सही चीज है यार अपनी you know pricing के साब से you know decent performance यह provide करता है आपको so well अगर आप एक decent smart watch you know search कर रहे हो जहां पर उसकी pricing 3000 के अंदर में हो तो bot extend you know one of the best option आपके लिए हो सकता है इसका design वे कोंगा उतना भी you know flashy नहीं है बट you know काफी सही आपको देखने हो मिल जाएगा well यहां पर जो इसकी fonts हैं जो इसके icons हैं वो इतने impressive नहीं है which is a cone for me but still अगर आपको इससे कोई फ़र्क नहीं पलता है तो definitely आप इसकी तरफ जा सकते हैं जहां पर यह आपको provide करता है decent battery life और यहां पर जो इसका you link description box नो provide कर दूंगा so make sure कि आप इसको वहां से जाकर check out करें बढ़ते हैं अगले smart watch की तरफ which is helix की तरफ से आने वाला you know smart 2.0 smart watch बात करते हैं इसके specification के बारे में तो यहां पर आपको एक large 1.55 inch का display मिलता है जो की full capacity touch color display के साथ में आता है यहां पर बहुत ही smooth operating experience आपको देन ही मिलती है जो की you know 15 days का use आपको देखने को मिल जाएगा यहां पर इस वाली watch में आपको body temperature measurement का you know feature दिया गया है इसके साथ साथ में यह support करता है seamless integration google fit के या फिर apple health की बात करें जहां पर कि आप vital statics को you know check out कर सकते हैं यहां पर आपको you know 24 watch faces आपको देखने मिल जाते हैं well health क perspective से अगर मैं बात करूं तो इसमें आपको smart sleep tracker और 24-7 heart rate monitoring आपको देखने मिल जाती है इसके साथ साथ में आपको 10 different sports mode देखने मिल जाते हैं और यह आपकी steps distance and calorie burn को भी you know track करेगा तो बहुत ही सही चीज़ है you know socially connected रहने का भी एक बहुत ही अच्छा फीचर है जहां पर कि आ आप you know social media या फिर call messages या फिर other notification है वो सारी चीज़ है आप updated रहेंगे आपने helix के इस वाले smart watch में जहां पर की बहुत ही साई चीज़ है यार well मैं अगर बात करूं इसके pros and cons के बारे में तो देखो यार यहां पर you know all day heart rate monitoring मिलती है temperature sensor का आपको मिलता है support decent battery life 10 sports modes है यहां काफ प्राइजिंग के साथ में आता है वहीं कोन की बात करें तो यार GPS का support नहीं मलता है अगर आप इसकी देखोगे तो यार ऐसा भी कुछ गलत नहीं है यहां पर जो competition है वह काफी तगड़ा है तो यार definitely यार आप इसकी तरब भी यार चेक आउट कर सकते हो Amazon के उपर में इसकी पैबल की तरब से पेस smart watch बात करते हैं इसकी specification के बारे में तो यह वाला जो smart watch आता है एक dynamic display के साथ में जहां पर कि आपको full touch control का support मिलता है और इस वाली watch में आप heart rate, blood pressure, oxygen level, blood and sleep को इन सभी चीज़ों को monitor कर सकते हैं जहां पर कि आपकी lifestyle को आपकी health को काफी maintain रखने वाला है इस वाली watch में आपको inbuilt speed pedometer multiple workouts modes आपको देखने मिल जाते हैं जो कि highly accurate है अगर आप दिन भर भी आगर आप इसको track करें तो काफी अच्छे से track करेगा वैल इसमें आपको 14 days की battery backup मिल जाती है जहां पर कि आपको powerful you know 150 mh की battery मिलती है alongside यहां पर जो आपको advanced smart sensor आपको दिये या फिर वाटर के splashes से कोई tension वाली बात नहीं है आप सारी चीजे वह कर पाऊगे यार वैल अगर मैं बात करूँ इसके युनो इसके युनो pros and cones के बारे में तो देखो यार यहां पर इसका UI है वह काफी अच्छा आपको देखने मिल जाता है इसकी जो looks है या फिरा करें feel क कि बात करें तो काफी सही आपको देखने मिल जाता है heart rate sensor मिलता है जो कि युनो प्रिटी accurate है यहां पर water resistance सब्सक्राइब मिलता है यहां पर इसका app है वो भी काफी good and clean UI के साथ में आता है magnetic charger का आपको support देखने मिल जाता है वही कोन की बात करूँ यार तो यह नो blood pressure यह फिर मैं बात करूँ blood oxygen की तो वहां पर इसका जो यह function है वो थोड़ा बहुत कहीं नहीं लैक करता है GPS यहां पर आपको देखने में नहीं मिलता है बट अगर हम इसकी you know price segment को consider करें तो यह okay okay आपको देखने को मिल जाएगा वैल दोस्तों आप इसकी तरब भी check out कर सकते हो वैल अ कि आपको मेरी research मेरी listing काफी पसंद आई होगी वैल अगर आपके अभी कोई doubts अगर रह गहें तो यार field free यार comment section में आओ वहां पर मुझसे पूछो यार मुझे काफी अच्छा लगता है आपके question का answer करने में यार definitely and don't forget to share this video with your family friends colleagues it would be a great help for me and I will see you in a next video तब तक की लिए goodbye and take care ।